Hello नमस्कार, कैसे हो आप सब? मैं R Bir, welcome to music in short. So आज हम डिस्कस करेंगे इन्वेलप के बारे में, A D S R, attack, decay, sustain और रिलीज़ के बारे में। uh, इसका क्या यूज़ है, uh, किस तरह हम इसको यूज़ करते हैं और कहाँ कहाँ पे इसका यूज़ होता है, वो सब मैं आज बताऊंगा। सो, उससे पहले ये मेरा uh, नया कवर सॉन्ग है, पो दी रात, पंजाबी सॉन्ग है। सो, इसको सुनिए आप, इसमें अपना वैल्यूएबल कमेंट्स दीजिए मुझे। ये मेरा अकाउंट है RBir, इधर मैं ओरिजिनल सॉन्ग्स, कवर सॉन्ग्स डालते रहता हूँ, इंस्ट्रूमेंटल ट्रैक्स वगैरह डालते रहता हूँ। सो आप लोग चेकआउट कर सकते हो सभी सॉन्ग्स को। और ये अपना अकाउंट है Music In Short R Bir. आ, कोई भी क्वेरी हो, कुछ भी हो, आप कमेंट कीजिए, वीडियो देखिए, सारी प्लेलिस्ट बना रखी है मैंने सेपरेटली, तो आप सारी प्लेलिस्ट देख सकते हो। और कहीं पे भी किसी वीडियो में कोई भी प्रॉब्लम आती है तब मेरे को डायरेक्टली डी एम कर सकते हो, ठीक है। आ, ये मेरा Instagram अकाउंट है Music In Short R Bir. यहाँ पे मैं रील्स वगैरह डालता हूँ, शॉर्ट वीडियोस डालता रहता हूँ। सो आप आ, मुझे फॉलो कर सकते हो। So back to topic. So ये ए डी एस आर जो है, ये हमारे को क्या है, हम लोग आम तौर पे इसको हर जगह यूज़ होता है, हर हर जगह पे हम लोग को ये देखने को मिलता है, ठीक है। ये क्या है, साउंड डिज़ाइनिंग के अंदर भी अपने को हेल्प करता है, ठीक है। सो यहाँ मैंने पहले से ही कुछ सैम्पल्स और वी एस टी वगैरह ओपन करके रखा ताकि आपको बता पाऊँ कि क्या होता है, ठीक है। सो ये सैम्पलर है, कभी हम लोग कोई भी अपना एम टी ओपन करते हैं तो सबसे पहले ये सैम्पलर आता है, ठीक है। तो ये हमको ऐसा दिखाई देता है, ठीक है। तो हम जाएंगे यहाँ पे इन्वेलप के अंदर, ठीक है। आप हिंट बॉक्स में भी देख सकते, हिंट पैनल में देख सकते हो, यहाँ पे लिखा हुआ है इन्वेलप, ठीक है। इसको ओपन किया हमने। सो ये हमारा, इसके बारे में आज डिस्कस करेंगे, ये क्या चीज़ है, इसके इसमें क्या क्या होता है, ठीक है। ये हर जगह हमको दिया होता है, ज़रूरी नहीं खाली सैम्पल के अंदर ही हो। आ, ये भी जैसे किक हो गया ये, सो इसके अंदर ही अपने को दे रखा है ये, और ये और बाकी सैम्पल्स। ये लूप है हमारे पास, सो लूप के अंदर भी अपने पास ये दिया हुआ चीज़ें, ठीक है। ये अपने पास इन्वेलप बना हुआ है। इसके अलावा हमारे पास क्या है, वन शॉट जो सैम्पल्स होते हैं तो उसके अंदर भी अपने को इन्वेलप देखने को मिलता है। और ये एक स्टॉक प्लगइन है, three S oscillator. So basically plugins के अंदर आपको क्या है, यहाँ सेटिंग्स के अंदर देखने को मिलेगा। आप सेटिंग्स के अंदर जाएंगे, यहाँ पे इन्वेलप मिल जाएगा आपको। और यदि यहाँ नहीं होता तो बाय डिफ़ॉल्ट इसके अंदर ही कहीं पे आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। जैसे ये एफ एल कीज़ हो गया, ज़रूरी नहीं आपको मतलब उसी नाम में ही मिलेगा, attack, decay, sustain, release same, ज़रूरी नहीं आपको वो के वही नाम दिया हो, हो सकता है उसकी जगह कुछ अल्टरनेटिव नाम यूज़ कर रखा हो, लेकिन चीज़ वो की वही है। इधर जैसे रिलीज़ दे रखा है, डीके दे रखा है, ठीक है। सो बेसिकली सारी चीज़ें वही, सेंसिटिविटी सेंसिटिविटी वगैरह सब कुछ वही है, ठीक है। अब ये फ्लेक्स है, स्टॉक प्लगइन है। सो, इसके अंदर जैसे हमको यहाँ देखेंगे तो यहाँ पे हमको दिया हुआ नहीं है, ये नहीं दिया हुआ, ठीक है अपने को। तो इसके अंदर कहाँ दिया हुआ अपने को, अपने को यहाँ पे देखा इन्वेलप्स के अंदर ये दे रखा हमको, ठीक है, अटैक, डीके, सस्टेन, रिलीज, ये होल्ड, ठीक है। सो और ये है एक फ्री प्लगइन है, सर्च इसमें भी दे रखा है हमको, ये देखिए नीचे यहाँ पे दे रखा है, ठीक है। तो मतलब चाहे फ्री हो चाहे पेड हो, हर जगह आपको देखने को मिलेगा मिलेगा, ठीक है। आ, इसके अंदर अपने को इधर नहीं दे रखा तो अपने को क्या है बाहर यहाँ दे रखा है नीचे, ये वन और टू, ठीक है। सो मेरा दिखाने का मतलब था कि हर जगह ये अपने को अवेलेबल मिलेगा, ठीक है, हमको सभी जगह मिलेगा। और सो सबसे पहले मैं एक बार सैम्पलर ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। आ, इस वीडियो के अंदर आपको कोई भी चीज़ समझ में नहीं आती ना, आप आपसे निवेदन है कि ना दोबारा से पीछे जाएं, स्टार्टिंग से फिर दोबारा देखें, ठीक है। सो ये क्या है अपना ग्राफ है, ठीक है, ये अपना क्या है ग्राफ है, ठीक है, जिसके अंदर जो ये जो हमारी लाइन है ना वो वॉल्यूम है। वॉल्यूम मतलब क्या है, यहाँ से ज़ीरो परसेंट से लेके हंड्रेड परसेंट तक, ठीक है। और डीबी में देखें तो यहाँ पे ज़ीरो डीबी हो जाएगा और यहाँ से नीचे नीचे होता जाएगा तो माइनस टेन माइनस ट्वेल्व जितना भी है, माइनस ट्वेंटी फोर जितना भी नीचे जाता रहेगा, ठीक है। सो ये हमारा होता है वॉल्यूम, ये होता है हमारा टाइम, ठीक ना, इसको बोलते हैं टाइम, मतलब कि यहाँ से लेके यहाँ तक का एक जो सैंपल है उसका कितना टाइम है वो हम डिस्कस करेंगे इधर पे, वो इधर दिखाता है, ठीक है। सो जब हम लोग यहाँ से जो ये फर्स्ट पॉइंट है वो क्या हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है, मतलब जब हम कोई भी नोट प्रेस करते हैं तो यहाँ से ऑन होता है और यहाँ पे जाके ख़त्म होता है, ठीक है। समझ में आ गया आपको? हमने कोई प्रेस किया बटन तो यहाँ से ऑन होगा, वो एक एक लेवल पे जाएगा, अपनी वॉल्यूम पे जाएगा, ऊपर जाएगा, वॉल्यूम के ऊपर जाएगा और लास्ट में जाके वो ख़त्म हो जाएगा इस पॉइंट पे जाकर के। मतलब यहाँ से नोट शुरू होगा हमारा, यहाँ से सैंपल शुरू होगा और यहाँ पे जाके ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। सो अटैक और जो रिलीज़ है उन दोनों का क्या सिमिलर फंक्शन है। अटैक मतलब आपने नोट प्रेस किया, कोई भी की आपने दबाया, सपोज आपने ये की दबाया, ठीक है, तो की दबाते ही आपका वो वॉल्यूम आया है एकदम झटाक से टंग, या फिर धीरे धीरे वॉल्यूम आया है टंग, तो वो चीज़ है, ठीक है। मैं डेमो दे के भी बताऊंगा अभी, फिलहाल जस्ट आप समझ लीजिए एक बार, ठीक है। सो अटैक क्या है कि जितना अटैक नज़दीक होगा उतना क्या वो ज़ोर से आवाज़ करेगा, उसकी वेलोसिटी हाई रहेगी, ठीक है ना, एकदम तुरंत आवाज़ कर देगा, तुरंत अटैक करेगा। जितना दूर रहेगा उतना क्या है वो उसका जो सेंसिटिविटी ना, उसका वेलोसिटी वो उतना कम हो जाएगा, ठीक है। मतलब हमने यहाँ पे प्रेस किया नोट तो ये यहाँ पे जा रहा है, उसकी फुल फुल वॉल्यूम तक जा रहा है, तो फुल वॉल्यूम क्या है, इतना टाइम लगा रहा है वो डीले, मतलब इतना देर लग रहा है उसको पहुँचने के लिए, ज़ीरो से लेकर के ये हंड्रेड परसेंट पहुँचने के लिए वो टाइम ले रहा है, तो क्या धीरे धीरे उठेगा टंग, एकदम लास्ट में यहाँ पे जाके पहुँचेगा हाईएस्ट वैल्यू में। तो ये होता है अटैक, कितना जल्दी हमारा नोट नोट बज रहा है वो अटैक है। रिलीज़ क्या होता है कि कब ख़त्म हो रहा है। जैसे हमने नोट को छोड़ा, हमने उठाया अपने की में से हाथ हमने हटाया, तुरंत ही बंद हो जा रहा है झटके से, या फिर थोड़ा सा उसका इफेक्ट रह रहा है टंग, या फिर टंग एकदम से झटके से बंद हो रहा है, या फिर वो हो रहा है, ठीक है। समझ गया आप ये बात। अब हमारा आता है सस्टेन। सस्टेन क्या होता है ना, ये हमारा लेवल होता है, ठीक है, कि हमने एक नोट को प्रेस किया, वो एकदम हाईएस्ट वॉल्यूम पे गया, हाईएस्ट वॉल्यूम पे जाने के बाद में वो फिर वहाँ से नीचे एक जगह पे जाके स्टेबल रहेगा, ठीक है। उस उसको बोलते हैं हम लोग सस्टेन, उस वॉल्यूम को सस्टेन बोलते हैं, ओके। अब जो अटैक और जो सस्टेन के बीच का जो टाइमिंग है ना, मतलब एकदम स्टार्टिंग से हाईएस्ट पॉइंट पे जाएगा और फिर जो हमने लेवल सेट किया उसके बीच का जो डिस्टेंस है, उधर पहुंचने तक की जो टाइम है, उसको बोलते हैं हम लोग डीके, ठीक है, ओके, समझ में आ गया। अब जो ये डिले है, डिले मतलब ये है कि अभी हमने प्रेस किया, प्रेस करने के बाद में जैसे इसको आगे बढ़ाएंगे हम लोग, नोट हमारे यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, लेकिन यहाँ पे यहाँ से लेके यहाँ तक हमारा नोट चल रहा है, ठीक है। जैसे हमने उसको आगे बढ़ाया तो क्या वो उतना छोड़ देगा, बाद में प्ले होगा। डीके मतलब वो ये डिले एक टाइप से, ठीक ना, वो थोड़ा देर बाद में प्ले हो रहा है वो नोट, दबाती उसका एक्शन नहीं आ रहा, थोड़ा रुक के फिर एक्शन आ रहा है, ठीक है। समझ में आ गया आप लोगों को ये। अब ये होल्ड, इसका ही मैं बताता हूँ, ठीक है। होल्ड मतलब क्या है, ये हमारा लेंथ बताता है सैंपल का, ठीक है। यहाँ से लेकर के यहाँ तक का हमारा सैंपल है, उसकी लेंथ। ये मतलब फुल, मतलब हमारा फुल जो सैंपल है वो प्ले हो रहा है, और होल्ड को हम कम कर देते हैं, इसका मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा सैंपल प्ले हो रहा है, ठीक है, उतना उसका लेंथ है ये, ठीक ना। तो अभी मैं डेमो के साथ बताता हूँ, ठीक है, आप लोगों को। सो, मैंने क्या ये लूप ले रखा है, ठीक है, यहाँ पे इसको मैं सुनते एक बार लूप को, ठीक है। हम लोग ये हमारा पूरा लूप है। अब जाएंगे हम यहाँ पे, ठीक है। अभी आप होल्ड को ध्यान मत दीजिएगा, सिर्फ अटैक पे ध्यान दीजिए, ठीक ना। जैसे हम प्रेस करेंगे नोट, तुरंत बज रहा है, ठीक है, ओके। एक काम करते हैं, दूसरा एग्जाम्पल ले रहा हूँ मैं ताकि आपको अटैक जल्दी समझ में आए, ठीक है। आ, मैं किक ले लेता हूँ, ठीक है। ये हमारी किक है, ठीक ना। अभी क्या क्या मैंने इसके अंदर अटैक है ना, अटैक क्या है एकदम मैंने ज़ीरो कर रखा है, मतलब जैसे ही प्रेस करूँगा ना वो बजेगा हमको भी, ठीक है, वो पूरा साउंड कर रहा है। अभी जैसे जैसे मैं बजाते बजाते क्या है, जैसे जैसे अटैक को थोड़ा दूर करूँगा, मतलब इसको जैसे ही प्रेस कर रहा हूँ तो हंड्रेड की वॉल्यूम पे बज रहा है, जैसे ही इसको मैं बढ़ाऊँगा वो क्या है हंड्रेड से थोड़ा दूर जाएगा, मतलब ज़ीरो से लेकर हंड्रेड तक जाएगा। पहले क्या था एकदम फुल साउंड बज रहा था, अभी क्या थोड़ा सा देर बाद में बजेगा पूरा साउंड, ठीक ना। मैं करूँगा अभी, ठीक ना।
ठीक है। मतलब क्या है, जो किक यहाँ से बज रहा था, जो एकदम एकदम हार्ड से मार रहा था, वो क्या है इसकी बजाय यहाँ से जा रहा है, क्योंकि इतना टाइम वो लग रहा है उसको हंड्रेड मैक्सिमम वॉल्यूम पहुँचने के लिए, ठीक है। ये हो गया हम अटैक, ये होता है अटैक का काम, ठीक है। अभी अटैक हम हल्का सा हमने कर दिया ये। अब हमारा क्या है, रिलीज़। रिलीज़ मतलब क्या है, तुरंत झटके से बंद हो जाएगा या टाइम लेगा, वो हमारा बताता है रिलीज़, ठीक है। जैसे हम रिलीज़ करेंगे तो बताएगा, ठीक है। मैं काफ़ी सारे एग्जांपल दूंगा ताकि आपको समझ में आ जाए, कोई भी चीज़ डाउट ना रहे, ठीक ना। ओके, सो मैं इसको काट देता हूँ, दोबारा हम लूप पे चलते हैं अपने। हाँ, तो ये हमारा हो गया अटैक के बारे में, ठीक है, और रिलीज़ के बारे में हो गया। अब ये होल्ड, जब मैं प्ले कर रहा हूँ तो ये पूरा साउंड बज रहा है, ठीक ना, मतलब पूरा लूप प्ले हो रहा है। अभी क्या है, मैं लूप को थोड़ा छोटा कर दूंगा। पहले बार पूरा लूप सुन लेते हैं कहाँ पे फिनिश कहाँ हो रहा है। टंग डंग वो मतलब टंग डंग उधर पे ख़त्म हो रहा है। अभी हम क्या करेंगे ना, उसको थोड़ा छोटा कर देते हैं हम लोग। अब प्ले करते हैं हम लोग। ओके, अभी फुल बज रहा है लूप। अब पूरा फिनिश नहीं हुआ, पूरा लूप क्या फिनिश नहीं हुआ, ठीक ना। ये हमने इसको कम कर दिया, मतलब ये लूप जो हमारा है उतना बता रहा है कि यहाँ से लेके यहाँ तक का प्ले होगा, पूरा लूप प्ले नहीं हो रहा हमारा, ठीक ना। तो ये बताता होल्ड का, ठीक है, ठीक है, समझ में आ गया? कोई डाउट इधर पे नहीं ना? ओके, अभी क्या है हमारा, हम लोग सपोज इसको थोड़ा और आगे कर देते हैं। अभी जो बचा हुआ हमारा लूप है वो हम क्या सोच रहे हैं कि हमारा लगभग फिफ्टी परसेंट पे हमारा क्या ना वो वॉल्यूम रहे, ठीक है। और उसको पहुंचने के लिए थोड़ा सा हमने क्या टाइम दे दिया कि वहाँ पहुंचने के लिए थोड़ा सा टाइम। अभी देखना पूरा वॉल्यूम बजेगा, जो लास्ट वाला पोर्शन है वो स्लो बजेगा। इसको और कम कर देता हूँ कि थोड़ा पता चले हमको, ठीक ना। मतलब हाईएस्ट पहुंचा वो एकदम नीचे आ गया, वो जो हमने सस्टेन जो हमने सस्टेन रखा था उस पर आ गया, ठीक है। अब हम क्या सस्टेन को भी थोड़ा ऊपर कर देते हैं और रिलीज़ को हम बढ़ा देते हैं। अभी क्या धीरे से वो शांत हो जाए, एकदम धीरे धीरे फिनिश होगा, उसको जो फिनिशिंग है ना एकदम स्मूथ हो जाएगी, ठीक ना। होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अभी ये है डिले, अभी थोड़ा कर दिया मैंने, थोड़ी देर बाद स्टार्ट हो रहा है वो, मैंने प्रेस करने के बाद में प्ले हो रहा है। दोबारा यहाँ नोटिस कीजिएगा, अभी थोड़ा उसको और आगे कर देते हैं हम ताकि पता चले। ये देखिए मैंने पहले यहाँ पे ऑरेंज कलर आएगा, ठीक ना, पहले ही मैं प्ले कर रहा हूँ लेकिन वो थोड़ा टाइम ले रहा है यहाँ पहुँचने से, ठीक ना, थोड़ा डिले कर रहा है उस चीज़ को वो। ये थोड़ा बोरिंग चीज़ है बट एक बार आप समझ गए ना तो मतलब कि आप हर जगह इसको यूज़ कर पाएंगे, ठीक ना। आप पूरा चीज़ को समझिएगा, ठीक ना। अभी जैसे ये three S three X oscillator, ठीक है, ओके। अभी हम थोड़ा इसके साथ खेलते हैं, ठीक है, क्या बनता है, ठीक ना, हम लोग देखते हैं सर ना। इसको मैं इतना ही कर देता हूँ, चलिए इसको हटा देता हूँ, ठीक है। मैं अटैक को ज़ीरो, ओके सब ज़ीरो, ठीक है। सिर्फ होल्ड रखा मैंने, मतलब जब मैं बजाऊंगा उतना ही, ठीक ना, आवाज़ करेगा वो। अभी अटैक, अभी जैसे मैं अटैक को छेड़ूंगा तो एकदम टू आवाज़ कर रहा, तो क्या वो टू हाईएस्ट पहुंचने के लिए थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक ना। मतलब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है वो हाईएस्ट पहुंचने के लिए टाइम ले रहा है, ठीक है। वो अटैक उसका धीरे कर दिया, तेज़ कर दिया, मतलब थोड़ा सा वो टाइम ले रहा है। टू एक टू आवाज़ दे रहा है और जैसे हम लोग आगे करते हैं तो वो टू आवाज़ नहीं रहा, स्मूथली जा रहा है, ठीक है। अब हम एक बार रिलीज़ को देख लेते हैं। छोड़ते मैंने कट आवाज़ आ रही है। अभी जैसे हम इसको स्मूथ करेंगे तो क्या होगा, इसको भी ध्यान दीजिए, ठीक है ना। रिलीज़ पे आप इसको दो मिनट के लिए छोड़ दीजिए, सिर्फ इसको ध्यान दीजिए। हाँ एकदम जा रहा है धीरे से, छोड़ दिया मैंने, एकदम आराम से जा रहा है, दबाया छोड़ दिया, अभी भी उसका इफेक्ट है, तो वो हमारा रिलीज़ आराम से जा रहा है स्लोली स्लोली, वो हमारा ठीक है। और सस्टेन क्या है, हमारा हाईएस्ट लेवल पहुंचेगा, उसके बाद में जो हमने लेवल सेट किया है वो, और उसके बीच में थोड़ा सा डीके, ठीक है। सो बेसिकली ये था, ठीक है। आप लोग समझ में आ गया होगा, होप आप लोगों को ना, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, आप लोग कुछ चीज़ समझ में नहीं आ रही ना, पीछे फिर करके देखिए। ये जस्ट एक बार आप समझने का है बस, ठीक ना ये। उसके बाद में फिर आपका काम ईजी है, आप फिर आप कुछ भी होगा ना आप इजीली इसको डील कर सकते हैं। सो, ज़्यादा लंबा नहीं खींचूंगा मैं, क्योंकि वैसे ही ये टॉपिक होते हैं ना वो थोड़े बोरिंग लगते हैं, तो इतना ही रखूँगा मैं। और किसी कुछ डाउट होता है तो वो मेरे को कमेंट करके पूछ सकता है मुझे, और नहीं समझ में आया तो कोई बात नहीं, फ़िलहाल छोड़ दीजिए, कोई बात नहीं, नहीं समझ में आया तो, क्योंकि हम आने वाले टाइम पे ना जब हम साउंड डिज़ाइनिंग के बारे में सीखेंगे उस टाइम पे भी इसके बारे में बताऊंगा दोबारा से क्या क्या होता है। बट जस्ट मैंने इसको आप लोगों को बता दिया ताकि ना जैसे आप कोई one shot one shot use करते हैं सैम्पल वगैरह, तो उस टाइम पे थोड़ा सा आ, मतलब हो तो आपका और क्रिएटिविटी और न्यू आप कुछ बना सकते हैं, ठीक नहीं इससे। सो, आज के लिए बस इतना ही, thank you.